राधे राधे एवरीवन, राधा अष्टमी आने वाली है और हमारे पास राधा जी का विग्रह नहीं है, तो हम अपने लड्डू गोपाल जी को ही राधा के रूप में तैयार करते हैं। तो देखिए ये वाली पोशाक मैं लड्डू गोपाल जी को पहना दूंगी। राधा रानी को नीला रंग अति प्रिय है, इसलिए मैंने नीले रंग की पोशाक अपने लड्डू गोपाल जी को पहना दी है। अब मैं उनका राधा श्रृंगार करूंगी, बिल्कुल राधा रानी की तरह ही मैं अपने लड्डू गोपाल जी को तैयार करूंगी। तो देखिए सबसे पहले तो मैंने यहाँ पर लड्डू गोपाल जी को कंगन पहना दिए हैं। एक भारी सा चूड़ा बना देंगे हम लड्डू गोपाल जी का, तो ये मैचिंग के मैंने कंगन पहना दिए हैं। और देखिए मैं जितना भी सामान यूज करूंगी ना वो लड्डू गोपाल जी का ही यूज करूंगी, क्योंकि मेरे पास राधा रानी का विग्रह नहीं है। अगर मैं राधा रानी के श्रृंगार का सामान ले आऊंगी तो बाद में फिर मैं उस सामान का क्या करूंगी, इसलिए मैं लड्डू गोपाल जी के सामान से ही बहुत आसानी से राधा रानी बनाऊंगी अपने लड्डू गोपाल जी को। तो देखिए हैवी सी हम ज्वेलरी पहना देंगे, मैचिंग के अकॉर्डिंग मैं यहाँ पर ज्वेलरी पहना दूंगी। तो मर्जेंटा और ब्लू कलर की मैंने यहाँ पर ज्वेलरी पहना दी है। अब मैं ब्लू कलर के टॉप्स राधा रानी को पहना दूंगी। आप बालियां भी पहना सकते हैं, मेरे पास बालियां नहीं थी तो मैंने टॉप्स पहना दिए हैं। इसके बाद देखिए हम विग लगाएंगे। तो लड्डू गोपाल जी के जो करली हेयर हैं, जो भी लड्डू गोपाल जी के लंबे वाले हेयर आपके पास हो, लंबे बाल आपके पास हो, वो आप लगा सकते हैं। या छोटे बाल हैं आपके पास, लंबे बाल नहीं है, तो फिर आप जूड़ा बना सकते हैं राधा रानी का। तो देखिए ये लड्डू गोपाल जी के करली हेयर है मेरे पास, बहुत लंबे लंबे से हैं, तो मैं इसकी दो चोटियां बना दूंगी। तो देखिए आप इस तरह से घुमाते हुए भी चोटियां बना सकते हैं या गुथ बना सकते हैं, क्योंकि करली हेयर है। तो देखिए इस तरह से मैं इसको घुमाते हुए इस तरह से बल वाली जो चोटियां होती है ना वो बना दूंगी। तो दो चोटियां हम यहाँ पर बनाएंगे। और ये चोटियां बनाने के लिए मैं जो छोटे रबड़ आते हैं लास्टिक वो यूज करूंगी। देखिए अगर आपको कोई और हेयर स्टाइल आता है तो आप वो बना सकते हैं, बहुत ही सुंदर सा आप हेयर स्टाइल बना लेंगे कोई भी। तो यहाँ पर देखिए मैं ये मेरे पास एक बॉल चेन है, इससे मैं थोड़ा सा डेकोरेट कर दूंगी चोटी को। तो इस तरह से देखिए बल लगाते हुए इसके, और मैं यहाँ पर चोटी बना दूंगी। तो यहाँ पर हमारी एक चोटी बन गई है, दूसरी चोटी भी हमें सेम इसी तरह से बनानी है। तो देखिए दोनों चोटियां बन गई है, दोनों पे ऊपर नीचे मैंने रबड़ लगा दिए हैं। अब देखिए एक चोटी को मैं पीछे से घुमाते हुए आगे की तरफ लाते हुए इस तरह से देखिए इस तरह से लाते हुए मैं कवर करूंगी। सामने पफ की तरह बन जाएगा, क्योंकि सामने का हिस्सा जो है बिल्कुल खाली खाली सा दिख रहा है, माथा बिल्कुल खाली खाली लग रहा है। तो इस तरह से हम लोग इसको जूड़े की तरह बना देंगे। पीछे मैंने एक पिन लगा दी है और ये हमारा हेयर स्टाइल बन गया है। तो यहाँ पर राधा रानी का हेयर स्टाइल बन चुका है। इसके बाद देखिए मैंने लड्डू गोपाल जी के दो कंगन लिए हैं। तो एक कंगन हम इस तरह से सीधे कर लेंगे तो कंगन खराब नहीं होंगे, बाद में वापस से गोल हो जाएंगे। ये देखिए इस तरह से मेटल के हैं, तो इस तरह से हम इनको सीधा कर लेंगे और इनसे हम राधा रानी की मांग पट्टी बनाएंगे। और देखिए मेकअप के लिए मैंने जो लड्डू गोपाल जी के मेकअप के लिए वैक्स आता है ना, वो वाला वैक्स यूज किया है। तो यहाँ पर देखिए वैक्स की मदद से हम इस तरह से ये मांग पट्टी लगा देंगे। मांग पट्टी लगाने के बाद हम इसमें बीच में टीका लगा देंगे। तो, तो देखिए मैं यहाँ पर ब्लू कलर के नग का टीका लगा दूंगी, बिल्कुल मैचिंग का। बाद में मैंने टीका बदल दिया था, थोड़ा मुझे ठीक नहीं लग रहा था।
उसके बाद देखिए हम एक फूल लगा देंगे, तो यहाँ पर हमने पेपर का फूल लगा दिया है, नथ पहना दी है राधा रानी को। और इसके बाद देखिए चुनरी उठाने के बाद हमारी राधा रानी कितनी सुंदर लग रही है। राधा रानी का ये सुंदर रूप आपको कैसा लगा मुझे जरूर बताना। बहुत ही अद्भुत स्वरूप है राधा रानी का और बहुत सुंदर श्रृंगार कराया है राधा रानी ने। बहुत जल्दी ये श्रृंगार हो गया था और बहुत ही सुंदर लगी राधा रानी। तो देखिए अगर आपके पास भी राधा रानी का श्री विग्रह नहीं है तो आप अपने लड्डू गोपाल जी को ही राधा के स्वरूप में तैयार करके राधा अष्टमी का पूजन कर सकते हैं। भगवान श्री कृष्ण और राधा एक ही हैं, ये अलग-अलग कभी नहीं हो सकते हैं। तो अगर आप लड्डू गोपाल जी को राधा स्वरूप मानकर भी राधा अष्टमी का पूजन करेंगे तो राधा जी अति प्रसन्न होंगे और आपकी पूजा स्वीकार करेंगे। तो देखिए हमारी राधा रानी आपको कैसी लगी मुझे जरूर जरूर आप बता देना। और अगर आपको राधा रानी का ये अद्भुत स्वरूप पसंद आया हो, अगर आपको राधा रानी का ये श्रृंगार पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।